हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। Bsc2ndsemester में हम आपको पढ़ा रहे थे मैथ की पहली बुक की यूनिट नंबर थर्ड और चैप्टर हमारा चल रहा था differential equation of first order but not of first degree. ठीक है, तो इसके बारे में पढ़ रहे थे और इसमें हमने आपको तीन मेथड करा दिए थे। आज के क्लास में हम पढ़ेंगे मेथड नंबर फोर, ये होगा हमारा Clairaut's equation पर। ठीक है, इससे पहले तीन मेथड हो चुके हैं और आज ये हमारा फोर्थ मेथड भी हो जाएगा और ये हमारा सेकेंड चैप्टर भी खत्म हो जाएगा थर्ड यूनिट का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है ये इक्वेशन, ठीक है, लिखा हुआ है ये Clairaut's equation है, आपको पता होना चाहिए। y is equals to P x plus का एफ पी, यानी ये y एक फंक्शन है। अगर आपको is equals to right hand side पर पी एक्स मिलता है और प्लस का एक फंक्शन और मिलेगा जो पी का होगा, अगर आप ऐसा पहचान लेते हैं तो वो क्या कहलाएगी, Clairaut's equation कहलाएगी। अब इस इक्वेशन को पहचानने के बाद आपको क्या वर्क करना पड़ेगा, तो वर्किंग रूल भी समझ लेते हैं। सबसे पहले आपने पहचान लेना है और बना लेनी है उसे इक्वेशन नंबर वन। फिर क्या करना होगा, आपको इसी इक्वेशन का डिफ्रेंशिएशन करना होगा x के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो y का क्या हो जाएगा, dy over D x. फिर यहाँ पर px है तो px का यहाँ पर दो फंक्शन है तो फर्स्ट सेकेंड का रूल अप्लाई करेंगे। p को मानेंगे फर्स्ट और x को मानेंगे सेकेंड। इतना तो भाई आता ही होगा। जब डिफ्रेंशिएशन, जब दो फंक्शन चलते हैं तो फर्स्ट सेकेंड लगाकर हम उसे सॉल्व करते हैं। पहले वाले को छोड़ देते हैं, दूसरे वाले का डिफरेंशिएशन यानी x का डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, प्लस लगाया, फिर दूसरे वाले को छोड़कर पहले वाले का डिफरेंशिएशन p का हो जाएगा dp over dx। उसी तरीके से ये अब प्लस लगा है तो प्लस लगा लिया, f, एफ पी का डिफरेंशिएशन होगा। आपको पता है x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो f का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, df अपॉन में dx, यही तो हो जाएगा। आप इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, f डैश लगाकर। डैश क्या बताता है कि एक बार डिफरेंशिएशन किया गया है। तो जब आप इसका करेंगे एफ पी का तो क्या हो जाएगा, एफ डैश पी, लेकिन ये x के रिस्पेक्ट में है और यहाँ चल रहा है p, तो p का फिर से हो जाएगा, क्या हो जाएगा, dp over dx। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हमने डिफरेंशिएशन किया है वो भी x के रिस्पेक्ट में। अब क्या करेंगे, हमने आपको पढ़ाया था कि dy over dx, जब भी आपको ये लिखा दिखेगा तो आप इसकी जगह पर क्या पुट कर देंगे, p पुट कर देंगे। कौन सा, वो भी स्मॉल p। तो क्या किया आपने अगले स्टेप में, dy over p, dy over dx की जगह पर p पुट कर दिया। बाकी सारी चीज़ें जैसी थी एज इट इज वैसे ही रहने दी। अब जब ये वाला p इधर आएगा तो p माइनस पी ये क्या हो जाएगा, कैंसिल होके जीरो बचेगा। तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट कैंसिल कर दिया। अब इधर बचा है जीरो, ये पूरी क्वांटिटी यानी कि ये आपका इतना बचा है, यहाँ पर हमने सीधा करके लिख दिया है। साथ में dp over dx इस पार्ट में भी है, इस पार्ट में भी है, तो हमने कॉमन भी ले लिया। ठीक है, क्या काम किया, केवल हमने इसे सीधा करके लिखा है और dp over dx को कॉमन ले लिया। जब कॉमन लेंगे तो इधर वाले टर्म में क्या बचा, x, और फिर प्लस लगाकर f डैश पी। ठीक है, बराबर में क्या चल रहा है, जीरो। अब क्या करेंगे, यहाँ पर आपको थर्ड स्टेप में क्या करना होगा, टेक करना होगा किसे, dp over dx को जीरो के बराबर टेक करना पड़ेगा। उसके बाद इसका इंटीग्रेशन करेंगे। यहाँ पर हमने क्या किया है, dx जब उधर जाएगा तो जीरो हो जाएगा, साथ में एक हम कांस्टेंट भी जोड़ देते हैं, ठीक है। तो जब यहाँ पर dp का इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन से d हट जाएगा, बचा हुआ यानी p आ जाएगा, p बराबर c। ये आप पुट कर देंगे क्वेश्चन नंबर यहाँ पर वन में जाकर। जब यहाँ पर p की जगह पर आप c पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, y बराबर सी एक्स प्लस का एफ सी, ठीक है। तो ये आपकी क्या कहलाएगा, यहाँ पर लिखा भी है, ये कहलाता है जनरल सॉल्यूशन या इसी को कहते हैं कंप्लीट सॉल्यूशन भी, ठीक है। आपके क्वेश्चन ऐसे आएंगे, क्वेश्चन इसी तरीके से लिखा होगा कि फाइंड the general solution लिख सकता है, हमने शॉर्ट में जीएस लिखा है, ठीक है। तो शॉर्ट में याद रखिएगा जीएस का मतलब है जनरल सॉल्यूशन, या इसी जगह पर लिखा हो सकता है आपका कंप्लीट सॉल्यूशन यानी कि सीएस। तो जब भी आपसे कहे जनरल सॉल्यूशन निकालने के लिए या जिसे हम कंप्लीट सॉल्यूशन भी कहते हैं, तो कुछ नहीं आपको करना है, बस आपको एक काम करना है, जो भी आपकी इक्वेशन दे रखी है उसमें पी को हटाकर सी पुट कर दीजिए, बस वही आपका क्या कहलाएगा, कंप्लीट सॉल्यूशन कहलाएगा। इस चैप्टर में एक चीज़ आपको और पढ़ने को मिलेगी, क्या वो है सिंगुलर सॉल्यूशन। तो सिंगुलर सॉल्यूशन में दो इक्वेशन लेते हैं, पहली इक्वेशन तो ये वही है जो आपके क्वेश्चन में दे रखी होगी, दूसरी इक्वेशन हम कौन सी लेते हैं, जो हम ये फैक्टर किया है ना, जब सॉरी जो हमने ये कॉमन लिया है, तो ये वाली जो चीज़ बनी है ब्रैकेट में, यही हमारी दूसरी इक्वेशन होगी। कब, जब हम सिंगुलर सॉल्यूशन निकालेंगे तब। उसके बाद दोनों इक्वेशन को हम फर्स्ट सेकंड मान लेंगे और यहाँ से पी एलिमिनेट करके फर्स्ट और सेकंड की वैल्यू सॉल्व करेंगे इक्वेशन को, और वहाँ से सिंगुलर सॉल्यूशन मिल जाएगा। मतलब कि यहाँ से आपको क्या समझ में आया कि इस पूरे मेथड में आपको दो चीज़ें निकालने के लिए कहा जाएगा। पहली चीज़ यहाँ पर आपसे सी एस यानी कि आपको मिलेगा कंप्लीट सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए, कंप्लीट को हम जनरल सॉल्यूशन भी कहते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। उसके बाद सेकंड थिंग यहाँ पर ये है, आपसे पूछा जाएगा एस एस निकालने के लिए। एस एस का मतलब है सिंगुलर सॉल्यूशन। मेथड वही है, आपको अगर केवल सिंगल, आप अगर आपको केवल जनरल सॉल्यूशन निकालना है, कुछ नहीं करना है, बस पी को पी की जगह सी पुट कर दीजिए, बस वही आपका क्या होगा, सिंगुलर या सॉरी वो आपका क्या कहलाएगा, जनरल सॉल्यूशन। लेकिन अगर सिंगुलर सॉल्यूशन निकालने के लिए कहा जा रहा है तब भाई आपको ये पूरा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। जब आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको ये ब्रैकेट में जो फैक्टर निकलेगा वो आपकी दूसरी इक्वेशन होगी। तो इस इक्वेशन की वजह से हम क्या करते हैं, सिंगुलर में इस मतलब सिंगुलर सॉल्यूशन में इस दूसरी इक्वेशन को निकालने के चक्कर में ये हम पूरा डिफ्रेंशिएट करेंगे। समझ में आ गया? अब क्या करेंगे, इनके सवालों की ओर चलेंगे। देखिए आज का पहला सवाल है, देखिए ऐसे लिखा हुआ है पूरा कि फाइंड द कंप्लीट सॉल्यूशन. इसे कंप्लीट सॉल्यूशन भी कहते हैं, जनरल सॉल्यूशन भी कहते हैं, इवन यहाँ पर कंप्लीट इंटीग्रल भी लिख कर आ सकता है। तो जो भी हो तीनों का मतलब एक ही होता है। ये इक्वेशन है गिवन करके हमने लिख ली। क्या करना है, जनरल सॉल्यूशन के लिए कुछ नहीं, बस पी बराबर सी पुट कर दीजिए। थोड़ा सा हमने लिख कर भी आपको बता दिया कि ये क्या है, हमारी which is Clairaut's form, ये हमें दे रखी है, क्या होती है हमारी y is equals to P x plus का एफ पी। तो देखिए पी एक्स जैसा है वैसे ही है, ये हो जाएगा एफ पी। तो फाइनली आपको क्या करना है, क्वेश्चन में हमने p की जगह पर c पुट कर दिया, यही आपका क्या कहलाएगा cs, यानी कि कंप्लीट सॉल्यूशन। ठीक है, तो आपके हो सकता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए, सेकंड सेमेस्टर है इसलिए, तो याद रखिएगा अगर इस तरीके का क्वेश्चन आ रहा है ये बहुत जल्दी हो जाएगा, लगभग मानिए दो सेकेंड में आपका आंसर निकल आएगा, कुछ नहीं करना है, जो भी आपके क्वेश्चन है P की जगह पर बस आपको C पुट कर देना है बस। ये काम तब होगा जब जनरल सॉल्यूशन या कंप्लीट सॉल्यूशन या जिसको हम इनकम्प्लीट इंटीग्रल कहते हैं ये निकालने के लिए कहा जाएगा। तो कुछ नहीं करना है, एक लाइन में हमारा हो गया। अब बात आती है अगर हमने एक और सवाल लगा रखा है, इसमें आपको फाइंड करना होगा सिंगुलर सॉल्यूशन। अगर इसी जगह पर कंप्लीट सॉल्यूशन होता तो बताइए इसका आंसर क्या होता, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। कुछ नहीं, बस p की जगह c पुट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा y बराबर सी एक्स माइनस का सी स्क्वायर। ये आपका भैया आंसर आ चुका है, आपका ये आंसर आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन का। बट यहाँ पर क्या पूछा गया है, सिंगुलर सॉल्यूशन। तो सिंगुलर सॉल्यूशन के लिए क्या करेंगे, इसे बनाएंगे क्वेश्चन नंबर वन। क्या करा हमने, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया। जब डिफ्रेंशिएट किया तो देखिए पूरा जैसे वही डिफ्रेंशिएशन है, पहले को रोकेंगे दूसरे का इंटीग्रेशन, सॉरी दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस पहले दूसरे को रोका पहले का डिफरेंशिएशन, फिर माइनस लगाया, पी स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू पी, पी का फिर से कर देंगे D P over D x, फिर D Y over D x की जगह पी पुट कर दिया, पी पुट करने के बाद इधर भी पी है इधर भी पी है, ये पी जब इधर आएगा तो पी माइनस पी हो जाएगा जो कि जीरो के बराबर होता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको सीधा करके लिख लिया, ठीक है, यहाँ से D P over D x को जीरो के बराबर ले लिया, जब आप इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो पी बराबर सी आ गया। जब आप इसको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे तो यहाँ से आपका सी एस निकल आएगा। सी एस का मतलब है ये आपकी निकल आएगी कंप्लीट सॉल्यूशन। ये भी हमने आपको डायरेक्ट बता दिया था, पी बराबर सी पुट करते हैं निकल आता है। अब यहाँ पर सिंगुलर सॉल्यूशन की बात आई है तो ये आपने लेनी है पहली इक्वेशन जो आपके क्वेश्चन में दे रखी थी, और दूसरी इक्वेशन ये हमने इसको मान लेते हैं जो ये हमारा ये फैक्टर निकला x माइनस टू पी बराबर जीरो, इसे टेक कर लेते हैं, ठीक है। ये दोनों सॉल्यूशन दोनों हमारी इक्वेशन मिल गई हैं। अब यहाँ पर क्या करेंगे, पी को एलिमिनेट करके उसकी वैल्यू निकालेंगे और पुट कर देंगे क्वेश्चन नंबर वन में, ठीक है। क्या किया, x माइनस टू पी बराबर जीरो है, तो अगर यहाँ से आप अगर p की वैल्यू निकालें तो क्या निकाल नहीं सकते, बहुत आराम से निकाल लेंगे। ये x है, ये टू पी को उधर भेज देंगे तो टू पी उधर आ गया क्योंकि माइनस का था उधर जाएगा प्लस का। फिर p की वैल्यू निकालने के लिए टू इसके नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो p की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स अपॉन टू। अब इस वैल्यू को उठाकर आप कहाँ रख देंगे, पहले क्वेश्चन में। देखिए पहले क्वेश्चन में रख दी, इसे सॉल्व किया, आ गया four y is equals to x square. कितना सरल है, दोनों अगर आपसे मान निकालने के लिए कहे गए हैं बहुत आराम से निकाल लेंगे। कंप्लीट सॉल्यूशन बस आप इक्वेशन को देखकर ही बता सकते हैं, लेकिन अगर सिंगुलर सॉल्यूशन है तो अब भाई आपको डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा तभी आप उसे निकाल सकते हैं। तो आशा करते हैं ये क्वेश्चन आज के काफ़ी सरल होंगे और ये आते भी हैं एग्जाम में, ठीक है।
तो इन्हें इसी तरीके से आपको लगाना होगा। उसके बाद एक और हमने क्वेश्चन लिखा है, इसमें आपको जीएस और एसएस दोनों फाइंड करने हैं। जीएस का मतलब जल्दी बताइए जनरल सॉल्यूशन, और एसएस का मतलब सिंगुलर सॉल्यूशन। अगर आप बताइए इसका आपका जनरल सॉल्यूशन क्या होगा, बहुत सरल है। जनरल सॉल्यूशन में जहाँ पी है उसकी जगह सी पुट कर दीजिए भाई, लेकिन यहाँ पर पी तो हमें दिख ही नहीं रहा है। तो अभी तो हमने बताया आपको, पहले भी क्लासेस में बता चुके हैं कि dy over D x की जगह पर हम क्या पुट करते हैं, पी। तो पूरी इक्वेशन है, जहाँ जहाँ पर dy over D x है उसकी जगह पी पुट कर दीजिए, कर दिया। अब तो आपको पी दिख रहा है तो इसको हटाकर सी पुट कर दीजिए। देखिए ये आपका निकल गया कंप्लीट सॉल्यूशन, या आप और करके भाई जनरल सॉल्यूशन भी लिख लीजिए ताकि आप भूल ना जाए। तो ये आपका जनरल सॉल्यूशन लिख गया। अब आपको यहाँ से एस एस भी निकालना है। एस एस का मतलब यहाँ पर सिंगुलर सॉल्यूशन भी निकालना है, वो आप कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ पर भाई अंडर रूट चल रहा है, तो अंडर रूट सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, दोनों ओर हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। स्क्वायर करने से पहले हम इधर इसको ले आए ताकि स्क्वायरिंग करने में आसानी हो, वरना फिर यहाँ पर ए प्लस बी का होल फॉर्मूला लगे। इससे अच्छा हमने पहले सी एक्स को इधर ले आए, माइनस का हो गया, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करेंगे, इधर करेंगे तो अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से स्क्वायर करेंगे, यहाँ पर ए माइनस बी का फॉर्मूला खोल दिया स्क्वायर का, A square plus B square minus का टू ए बी बराबर ये जैसा चल रहा है वैसे चलने दिया, बस ए स्क्वायर के अंदर मल्टीप्लाई कर दी। अब यहाँ से क्या करेंगे, देखिए ये सी स्क्वायर एक ये है और ये, इसके यहाँ से सी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे दोनों में से, या तो आप ऐसे समझ लीजिए जब आप इस सी स्क्वायर को इधर लेकर आएंगे, देखिए सी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ये जब इधर आएगा ये वाला पार्ट तो किसका हो जाएगा हमारा, माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा ए स्क्वायर सी स्क्वायर। यहाँ से अगर आप सी स्क्वायर कॉमन लेते तो क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर ये आ जाएगा, तो यही लाइन यहाँ पर लिखी है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, माइनस का टू वाई एक्स सी ये लिखा हुआ है। फिर, फिर हमने क्या किया, वाई स्क्वायर और माइनस का ए स्क्वायर, ये जब इधर आएगा तो किसका हो जाएगा, माइनस का, तो इसको हमने एक ब्रैकेट में लिख लिया। क्यों लिख लिया, क्योंकि ध्यान से देखेंगे तो ये भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, यहाँ पर प्लस लगा लीजिएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन बन गई है द्विघात। तो आप जब भी इक्वेशन होती है तो आप कैसे सॉल्व करते हैं, A C square plus B C plus का सी, इससे अगर आप कंपेयर करते हैं तो ए बी सी के मान आपको मिल जाएंगे। जैसे आप इन्वेलप निकालते थे तो वही फॉर्मूला लगाएंगे, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। कैसे निकालेंगे, पहले ये इससे कंपेयर करेंगे, यहाँ की वैल्यू उठाकर इसमें पुट करेंगे। तो क्या करते हैं भाई, कंपेयर करते हैं। देखिए यहाँ पर पूरी क्वेश्चन लिखी है, कंपेयर करेंगे, देखिए यहाँ पर लिखकर बताते हैं, ए सी स्क्वायर प्लस का बी सी प्लस का सी बराबर ज़ीरो। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स स्क्वायर माइनस का, सॉरी यहाँ पर होगा प्लस का ए स्क्वायर। ऐसी बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का टू एक्स वाई, और सी की वैल्यू ये हो जाएगी। सारी वैल्यूज से हमने निकाल ली है। अब क्या करना है, अब आपको फॉर्मूला लगाना है, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। फॉर्मूला लगाइए, वैल्यूज को पुट किया, फिर हमने यहाँ पर सिंप्लीफाई किया, अंदर मल्टीप्लाई करके और ज़्यादा कुछ नहीं किया, इसे सॉल्व करेंगे तो फाइनली आपका क्या आ जाएगा, x square plus y square is equals to a square. ये आपकी क्या है, ये भाई सर्किल की इक्वेशन है, ठीक है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो आपका ये आ गया। ये क्या आया है, सिंगुलर सॉल्यूशन। ये हमने क्यों किया, क्योंकि भाई इसका डिफ्रेंशिएशन तो करना पॉसिबल नहीं था, तो इसे सही ढंग से करने के लिए एक ही तरीका भी, हाँ करना चाहे तो आप डिफ्रेंशिएशन भी कर सकते हैं, लेकिन एक तरीका हमने आपको और बता दिया कि आप इस तरीके से सवालों को सॉल्व कर सकते हैं सिंगुलर सॉल्यूशन निकालने के लिए। इसी तरीके से एक और बता देते हैं, देखिए इस तरीके से कईयों सवाल हैं, बहुत सारे हैं सीएस निकालने के लिए, जीएस जिसको हम जीएस भी कहते हैं, और सिंगुलर सॉल्यूशन निकालने के लिए बहुत सारे हैं। बुक अगर आपके पास है तो आप निकाल के देखिएगा, सारे सवाल आपसे लग जाएंगे। बस अब हम एक तरीका और बता देते हैं। देखिए हमने आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बता दिया, सिंगुलर सॉल्यूशन बता दिया, एक और बता देते हैं ट्रांसफॉर्मेशन वाला, यानी कि ये क्वेश्चन आपको दे रखा होगा solve x square y minus p x बराबर पी स्क्वायर वाई, ये दे रखा है। आपको ट्रांसफॉर्म करना होगा। ट्रांसफॉर्म के लिए दो इक्वेशन आपको दे रखी है, एक एक्स बराबर यू और वाई स्क्वायर बराबर वी, ये दे रखा है। तो ये दे रखा है तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले इक्वेशन दे रखी है, इसे बनाएंगे नंबर वन। ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ये दो चीज़ें हमको गिवन है, क्या करेंगे, इसका डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर का हो जाएगा two x d x, u का हो जाएगा डी यू, और फिर वाई स्क्वायर का टू वाई डी वाई, और इधर हो जाएगा वाई का डी वाई। तो कुल मिलाकर यहाँ डी वाई डी वी होगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, केवल डिफरेंशिएशन किया है। दोनों को डिवाइड कर दीजिए, ये वाले में से ये वाला डिवाइड कर दीजिए, तो कर दिया यहाँ पर अगले स्टेप में डिवाइड। यहाँ से क्या होगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा डी वाई अपॉन में डी एक्स, इधर बचा है डी वी अपॉन में डी यू, और ये है वाई अपॉन में एक्स, जब ये उधर जाएगा तो हो जाएगा एक्स अपॉन में वाई। अब यहाँ से पी आप निकाल लीजिए, d y over d x की जगह पी पुट कर दिया और एक्स अपॉन वाई की जगह अंडर रूट यू अपॉन में अंडर रूट वी पुट कर दिया। भाई ये कहाँ से आ गया, तो ये देखिए एक्स स्क्वायर बराबर यू है, अगर आप ये स्क्वायर हटाएंगे यहाँ से तो यू क्या आ जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा। ऐसे ही है वी स्क्वायर बराबर वी, वी वाई स्क्वायर बराबर वी है, यहाँ से स्क्वायर हटाइए तो वाई का मान कितना आ जाएगा, अंडर रूट वी. तो यही मान हमने यहाँ पर आके पुट कर दिए। अब p का मान उठाकर पहले समीकरण में लिख दीजिए, यहाँ पर रख देंगे p के मान को। तो देखिए x एक्स स्क्वायर की जगह u आ गया, v की जगह सॉरी y की जगह अंडर रूट वी आ गया। इसी तरीके से p की वैल्यू पुट कर दी, x की पुट कर दी, सारी वैल्यूज़ को हमने केवल पुट किया है। अब क्या करेंगे, u से u ये वाला कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो पूरा अंडर रूट वी एलसीएम में आ जाएगा। जब ये इधर एलसीएम इधर करेंगे, यहाँ पर अंडर रूट वी और अंडर रूट वी आपस में मिलकर क्या हो जाएंगे, केवल वी बनाएंगे। आपको पता ही होगा जब भी अंडर रूट होते हैं मल्टीप्लाई में तो वो हट जाते हैं, केवल बचा हुआ फंक्शन आ जाएगा। तो इस तरीके से हम एलसीएम लेंगे, ये वाला पूरा टर्म ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर भी वही सेम चीज़ है, अंडर रूट यू और अंडर रूट यू मल्टीप्लाई करेंगे तो केवल यू आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या किया, इस चीज़ को सेम लिखा रहने दिया, यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा अंडर रूट वी से वी, तो केवल अपॉन में क्या आ जाएगा, under root v, under root v से अंडर रूट वी कैंसिल हो जाएगा। ये स्टेप बचा जो हमने इस यहाँ पर लिख दिया।
अब dv over du को कैपिटल पी के बराबर रख दिया, क्यों? क्योंकि अभी आपने पढ़ा है पहले कि हमने आपको बताया dy over dx बराबर स्मॉल पी होता है। यहाँ पर dy over dx नहीं चल रहा है, क्या चल रहा है? dv over du, तो इसको हम कैपिटल पी मान लेंगे। पुट कर दिया कैपिटल पी मान के सारी वैल्यूज को, तो आपकी इक्वेशन क्या बन गई, v बराबर पी यू प्लस का पी स्क्वायर। पी यू को हम इधर ले आए तो ये आपकी क्लियरेंस फॉर्म बन चुकी है। यहाँ पर p बराबर c पुट कर दीजिए, जब आप पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, y बराबर में सी यू प्लस का पी स्क्वायर। अब v आपने किसे माना था भाई, अभी देख लेते हैं, यहाँ पर v की वैल्यू वाई स्क्वायर बराबर v था, तो v की जगह आप क्या रख देंगे, वाई स्क्वायर रख देंगे। तो देखिए यहाँ पर वही लाइन यहाँ पर लिख दी है सेम। तो समझ में आ गया किस तरीके से अब ये सिंगुलर फॉर्म आप मतलब ये आपका सी एस निकल गया है। कंप्लीट सॉल्यूशन हमने आपको बता दिया है। तो इस तरीके से भी सवालों को लगाया जाता है जब ट्रांसफॉर्मेशन का फॉर्मूला इस तरीके से लगाते हैं। समझ में आ गया। तो इस क्लास में इतनी रखते हैं। इस तरीके से हमने आपको देखा जाए तो जो तीन तरीके के सवाल थे तीनों बता दिए। अगर कंप्लीट सॉल्यूशन निकालने के लिए कहा गया है तो कुछ नहीं करना है, बस जहाँ जहाँ पर पी है वहाँ पर सी पुट कर दीजिए। अगर सिंगुलर सॉल्यूशन निकालने के लिए किया गया है तो उस इक्वेशन का आपको पहले डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, फिर फैक्टर ले लेते हैं और उसको इक्वेशन बना लेते हैं, सॉल्व करते हैं पी को एलिमिनेट करके, और वो वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देते हैं। तो यहाँ से हमारा सिंगुलर सॉल्यूशन मिल जाता है। उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन का हमने आपको फॉर्मूला बता दिया किस तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ होगा। एक्स स्क्वायर बराबर क्या मानते हैं, एक्स स्क्वायर बराबर यू और वाई स्क्वायर बराबर वी, अधिकतर केस में यही मानते हैं, ठीक है। तो तीनों तरीके के सवालों को हमने बता दिया है। अगर आपके पास बुक है या आपके पास कोई भी अवेलेबल है, कोई मॉडल है, कुछ भी है, तो आप उसका यूज़ करें और उसमें देखिए, इन तरीके के सवालों को लगा कर देखिए। कई सारे नहीं बताए, लेकिन हाँ अलग अलग मेथड हमने आपको बता दिया है। इस तरीके से ये पूरा मेथड हमारा आज का कंप्लीट होता है। साथ में जो हमारा चैप्टर चल रहा था differential equation of first order, ठीक है, और but not of first degree, तो वो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। कल की क्लास में मिलेंगे एक अगले चैप्टर के संग। अभी हमारी यूनिट नंबर थर्ड ही चल रही है और दो चैप्टर हमने आज कंप्लीट कर लिए हैं। जो बच्चा नया है तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और यहाँ पर दो चैप्टर हो चुके हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाइएगा और आपको मिल जाएगा bsc2ndsemester Math's के नाम से। साथ में फिजिक्स और केमिस्ट्री की क्लासेस भी चल रही हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं, वहाँ पर जाइएगा, सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। साथ में अगर आप Telegram पर नहीं जुड़े तो Telegram पर भी भाई जुड़ जाइए, Depthstudy नाम से बना हुआ है चैनल, हम डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देंगे, आप वहां से भी जाकर डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। साथ में अगर आपको वीडियो कैसी लगी, पसंद आई है तो भाई लाइक करिए, अगर कोई कमी लग रही है तो वो भी आप बता सकते हैं, कोई डाउट हो तो वो भी आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगले क्लास में मिलेंगे अगले नए चैप्टर के संग, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।